नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti creation में। कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एक trending sleeves design जो कि आजकल बहुत ही ट्रेंड में है। तो इसके लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है और ये मैंने सिक्स इंच की चौड़ाई में लिया है। लंबाई आपके पास जितनी हो आप उस हिसाब से रख सकते हैं। बारह से पंद्रह इंच तक इसकी लंबाई आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें सेंटर भी निशान लगा लिया और एक के ऊपर एक प्लेट डालते जाएंगे। मैंने थ्री प्लेट्स इधर से ली है और उसी के ऊपर थ्री थ्री प्लेट्स उधर से डाली हैं, यानी कि अपोजिट साइड में डालते जाएंगे और एक के ऊपर ये प्लेट्स हमें लगानी है। अब जो इसका पीछे का साइड है, ऊपर वाला हिस्सा है, उसमें हम यही प्लेट्स दूर दूर लगाएंगे। इस तरह से इस पर हम स्टिचिंग लगा देंगे। तो यहाँ पर जो हमने इस तरफ से डाली है उसको इस तरफ घुमाते हुए और जो उसके सामने डाली है वो उसके सामने से रखते हुए इस तरीके से इसमें स्टिचिंग लगा देंगे। तो ये हमारा एक ब्यूटीफुल सा पैटर्न बन के तैयार हो जाएगा। और फ्रेंड्स, ये वाली स्लीव्स आजकल बहुत ही ट्रेंड में है और इनको बनाना भी बहुत ही आसान है। उसके बाद मैंने ये पेपर पे ड्रॉ करके स्लीव्स कट कर ली थी। अब इस पैटर्न को हम इस फैब्रिक पे रखेंगे और इसके चारों तरफ स्टिचिंग लगा देंगे। तो यहाँ पर इसमें हम चारों तरफ स्टिचिंग लगाते हैं। फ्रेंड्स, जब तक यहाँ पर हम स्टिचिंग लगा रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। और अगर जो चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके bell icon ज़रूर प्रेस कर दीजिए। मेरे चैनल पे आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहती हैं और मैं अक्सर इसी तरह की वीडियो लाती रहती हूँ। तो यहाँ पर इसके हमें चारों तरफ एक साइड देखिए स्टिचिंग मैंने लगा दी है। अब इसके दूसरे साइड भी हम स्टिचिंग लगा देंगे। फ्रेंड्स, कितना अच्छा लगता है जब हम खुद से कुछ बनाते हैं और फिर उसको पहनते हैं, फिर उसके बाद में जब कोई देखता है और पूछता है हमसे तो कितना अच्छा लगता है, और कोई तारीफ़ करता है तो और भी अच्छा लगता है। और अपने हाथ से बनाई हुई चीज़ों की तो बात ही अलग होती है। फिर वो चाहे कोई ब्लाउज़ हो, सूट हो या कोई भी ब्यूटीफुल सी ड्रेस हो, साड़ी हो, आप कुछ भी अगर जो खुद से बनाते हैं तो उसका मज़ा ही कुछ अलग हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसमें चारों तरफ स्टिचिंग लगा दी है। अब हम एक और फैब्रिक लेंगे जो कि इसी फैब्रिक से, इसकी बॉर्डर से निकला हुआ फैब्रिक है। और यहाँ इसको हमने इस तरीके से रखा कि आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसकी जो चौड़ाई मैंने ली है वो फाइव इंच है और इसमें हमें सेंटर में एक बहुत हल्की सी सिलाई लगानी है। ये सिर्फ पैटर्न डिज़ाइन के लिए सिलाई लगा रहे हैं हम और इसको ऊपर से रखते हुए इस तरीके से हम प्रेस स्टिच कर देंगे यहाँ पे। तो इसको फिनिशिंग से यहाँ पर हमें एक सिलाई लगा देनी है। ये देखिए मैंने इसमें इस तरीके से सिलाई लगा दी। अब इस धागे को कट करेंगे और जो इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक है स्लीव्स में उसको भी कट करके इसी फैब्रिक वाले पैटर्न पे हमको इस स्लीव्स को कट कर लेने हैं।
तो उसको इस तरीके से कट कर लेंगे। जहाँ पर सिलाई है उसके बाहर से ही हमें इसकी cutting करनी है। उसके बाद हमको इस पेपर को भी यहाँ से निकाल देना होगा। जो इस पेपर को हमने स्टिच किया है, अब हमें इसको रिमूव कर देना है इस तरीके से सिलाई को निकालते हुए इसे हमें हटा देना है। आराम से निकालेंगे जिससे कि हमारी ये सिलाई डैमेज ना हो, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक है। तो हमें थोड़ा संभाल के इसको हटाना होगा यहाँ से। वैसे तो ये कागज़ बड़ी आसानी से निकल जाता है, पर यहाँ पर हमारा ये सॉफ्ट फैब्रिक है तो हमें थोड़ा ध्यान से निकालना होगा, जिससे कि इसके धागे कहीं खींच ना जाएँ। तो उसमें और कुछ नहीं, बस हाँ थोड़ा सा लुक उसका ख़राब लग सकता है, इसलिए हमने इसको बड़े आराम से निकाला है। बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करी है, आराम से इसको निकाल देंगे। फिर जो हमने दूसरा पैटर्न तैयार किया है, उसके साथ इसे अटैच करेंगे। तो ये जो भी छोटा छोटा सा रह गया है, वो सारा मैंने हटा दिया है। अब इसको इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर सीधी तरफ़ से रखते हुए इसका भी सीधा साइड और इस पैटर्न का भी सीधा साइड रखते हुए हमें सीधी सिलाई यहाँ पे लगा देनी है। यहाँ पर ऊपर से नीचे तक एक सिलाई लगाएँगे और ये हमारा जो इसमें सेंटर पॉइंट हमने जो स्टिचिंग लगाई है दूसरे वाले फैब्रिक में, ये हमारी जो प्लेट्स का सेंटर हमने लिया था उसी सेंटर पे आनी चाहिए। तो इसका लुक बहुत ही ब्यूटीफुल आएगा। तो यहाँ पर हमने देखिए पूरी सिलाई लगा दी। इस तरीके से हमारी सिलाई लग के तैयार हो गई है। अब हमने इसी के मेज़रमेंट से पहले ही मैंने स्लीव कट करके रखी थी अस्तर की, उसको इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पर फिर से हमें एक सीधी सिलाई लगानी है। जिस तरीके से अभी हमने वहाँ इस पैटर्न को बीच से स्टिच किया था, उसी तरीके से हमें यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देनी है ऊपर से नीचे तक। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर ये वाली सिलाई भी लगा दी। अब इसको इस तरीके से पलटेंगे और पलट के इसमें हमें इसके ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लगानी है और ये वाली सिलाई हमें चारों तरफ़ लगा देनी है। फ्रेंड्स, रेडीमेड चीज़ें तो हम लेते हैं, लेकिन बहुत अच्छी होती हैं, पर उसमें वो बात नहीं आती है जो हम खुद से बना के अपना पहन सकते हैं, उसकी बात ही अलग होती है। इसीलिए मैं तो बस ये कहूँगी कि हस्तकला से जुड़िए और हस्तकला को बढ़ावा दीजिए। हस्तकला भारत की शान है। हस्तनिर्मित वस्तुएँ खरीदिए, त्योहारों पर हस्तकला की चीज़ों से अपने घर को सजाइए।
जैसे हस्तनिर्मित वॉल डेकोर, कुशन कवर इत्यादि, जैसे कि मैं भी बनाया करती हूँ। और उन सब चीज़ों की तो बात बहुत ही अलग होती है और बहुत अच्छा लगता है जब कोई हमारे हमारे घर को इस तरह से सजा हुआ देखता है और हमारी तारीफ़ करता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। इसी तरह परिधान है जो हम खुद से बना के पहनते हैं और कोई देखता है, पूछता है खुद से तो कितना अच्छा लगता है, बड़ा ही गर्व महसूस होता है हमें खुद पे। तो इसी तरीके से आप भी बनाइए अपनों के लिए, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी मम्मी के लिए, अपनी भाभी के लिए और अपनी बहनों के लिए। आप बनाइए, पहनिए, पहनाइए, सबको खुश रखिए और ख़ुद भी खुश रहिए। और फ्रेंड्स, अगर आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें अपने सुझाव ज़रूर दीजिए। मुझे आपके कमेंट्स का बहुत वेट रहता है और बहुत अच्छा लगता है मुझे कमेंट्स पढ़ना। ये देखिए, हमने यहाँ पर इसमें चारों तरफ सिलाई लगा दी है और ये हमारी स्लीव बन के तैयार हो गई है। अब इसमें जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर देंगे इस तरीके से। जो भी इसमें बाहर की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा है उसको निकाल देंगे और इस स्लीव को आप अपने ब्लाउज़ के साथ अटैच करके एक ब्यूटीफुल सा ब्लाउज़ बना के तैयार कर सकते हैं। इसको आप सूट में भी बना सकते हैं, कहीं पर भी बना के लगाइए। अब इसमें हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे मोती लगा के। अब मैं आपको इसको मोती लगा के दिखाती हूँ। देखिए, ये इस तरीके से हमारी trending sleeve बन के तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक से और चैनल को subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।